हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे ओल्ड साड़ी में से गाउन बनाना। तो एक्चुअली में जो मेरी साड़ी थी, ये फट गई थी, ये देखिए। ये फट गई थी बाइक में आके तो इस पार्ट को मैं अलग कर देती हूँ। और जो बाकी का पार्ट है उसको हम यूज़ कर लेंगे। तो इसको तो हम कर लेते हैं अपने घेरे के लिए यूज़, ये प्लेटेड गाउन होगा। तो सबसे पहले आपको लंबाई देखनी है। तो आपकी जितनी भी लंबाई है उतने हिसाब से आपको इसमें से कपड़ा कम करना है। तो मुझे ये किनारी वाला पार्ट अलग कर देना है क्योंकि मुझे जो गाउन की लंबाई रखनी है वो पचपन इंच की तैयार रखनी है। तो हमारे पास ये टोटल बयालीस इंच फैब्रिक है। अभी हम इसमें टॉप पार्ट भी जोड़ेंगे तो इस तरीके से हमारी फुल लंबाई का गाउन बन के तैयार हो जाएगा। अब हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे इस साड़ी को। इस साड़ी में से आप ये मान लीजिए कि सिर्फ पल्लू वाला पार्ट हमने अलग किया है, बाकी का हम सारा जो कपड़ा है वो प्लेटों के लिए यूज़ कर लेंगे। कुछ नहीं करना, हमने वो अलग कर दिया है। ये पार्ट वो है जिसको हमने कट करके अलग किया था। तो इसमें से हम बैक पार्ट के लिए पहले इस तरीके से कपड़े को फोल्ड कर लेंगे और ये जो ऊपर का बॉर्डर है वो हम निकाल देंगे। तो यहाँ से हम चौदह इंच का तैयार रखेंगे तो हम इसमें पंद्रह इंच लेंगे यहाँ से और इसको हम यहाँ से कट कर लेंगे। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसी साड़ी है तो आप भी उसका यूज कर सकती हैं। अब ये हमने इसको कर दिया है कट। अभी हम क्या करेंगे कि इसको हम रख के और इसमें अपने जो हमारा मेजरमेंट है वो डालेंगे। तो हम यहाँ से साढ़े छः इंच पे अपना शोल्डर लेंगे, सात इंच पे हम अपने आर्म होल लेंगे और उसके बाद अपनी ब्रेस्ट का चौथा हिस्सा लेंगे और उसमें टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। तो हम यहाँ से टोटल ग्यारह इंच ले रहे हैं और यहाँ से भी हम दो इंच ज़्यादा लेंगे क्योंकि हम इसमें प्लेटें भी लगाएंगे, वो अच्छी फिटिंग आती है। बैक पार्ट के लिए हमारी पूरी ड्राफ्टिंग हो चुकी है। थ्री इंच गले की चौड़ाई लेंगे और जो लंबाई होगी वो भी थ्री इंच लेंगे, यानी थ्री बाई थ्री का हमारा ये पीछे वाला पार्ट होगा। पूरी ड्राफ्टिंग हो गई है, इसकी हम कटिंग कर देते हैं। यहाँ से इस तरीके से ये पिंक वाला बॉर्डर वाला पार्ट हम इसमें से निकाल देंगे अलग। तो देखिए हमारी जो पूरी कटिंग है वो फ्रंट बैक पार्ट की हो गई है। ठीक है, अभी हम अपने आगे वाले पार्ट को भी कट करेंगे। उसको हम दो कलर में बनाएंगे क्योंकि ये अंगरखा स्टाइल गाउन है। अभी हमारा जो बाकी का फैब्रिक बचा था इसी में से हम इसके ऊपर रख के और इसको पूरा दो फोल्ड में है, ध्यान रखें। तो मैंने एक पार्ट निकाल लेना है इस तरीके से, क्योंकि जो मैं दूसरा पार्ट निकालूंगी उसमें मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए जैसे ये एक सिंपली पार्ट निकाल दिया मैंने, पहले इसका सेंटर निकालेंगे। तो अंगरखा स्टाइल कुर्ती बनाने का बहुत सिंपल सा तरीका मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए पहले मैंने सेंटर में निशान लगाया, तो ये हो गया सेंटर। अभी मुझे एक साइड से छः इंच पे निशान लगा लेना है और लंबाई में तीन इंच पे, ठीक है। और इस तरीके से उसी सेंटर के हिसाब से बस इसको हम ऐसे हल्का सा कर्व दे के सीधा कर देंगे और इसको कट कर देंगे यहाँ से। ये देखिए, तो ये हो गई हमारी अंगरखा। इसमें कोई गला अभी आपको नहीं कट करना है, वैसे इसमें वी नेक होता है। अब वो कपड़ा हमारे यूज़ में नहीं आएगा। अब जो हमारा दूसरा फैब्रिक है पिंक कलर का, हम इसको रख के और सेम पार्ट की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, इसी को रख के हमने सेम पार्ट की कटिंग कर लेनी है इस तरीके से। तो ये जो हमारा पार्ट है वो कट के हो गया तैयार। ये इसके ऊपर ओवरलैप हो जाएगा। इसका शोल्डर हम बाद में कम कर लेंगे, शोल्डर अभी ज़्यादा है जब सिलाई होगी, और इसका अस्तर भी हमें ऐसे ही कट करना होगा। तो इस तरीके से ओवरलैप होके अभी थोड़ा सा रफली बस रख के दिखा रहे हैं हम। अब इसमें से बाजू की कटिंग कर लेंगे। तो हम बाजू के लिए कपड़े को चार फोल्ड में बिछा लेंगे और इसमें से भी हमारा काफ़ी कपड़ा बच गया था, मतलब पूरा कपड़ा नहीं लगा था साड़ी का। अब यहाँ से साढ़े आठ इंच चौड़ाई लेके खुली वाली साइड से थ्री इंच पे ऐसे निशान लगा के नॉर्मली बाजू की शेप दे के और यहाँ से हम बस कटिंग कर देंगे। साढ़े आठ इंच लेनी है चौड़ाई ऐसे, और सिंपली कटिंग करके इसको भी हम अलग कर लेंगे बाजू वाले पार्ट को भी। ये जो साड़ी है वो हमारी सिल्क की साड़ी है, तो सिल्क का कपड़ा थोड़ा सा फिसलता है, बट जब सिलाई करते हैं तो उसको हम अच्छे से बराबर करके ही करेंगे। पूरी कटिंग हो गई है। अब हम पहले पीछे वाले पार्ट को तैयार कर लेंगे। इसको सीधा रखेंगे, अस्तर को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। अस्तर को भी मैंने ऐसे ही कट कर लिया था। गले पे हमने सिलाई लगा दी है। ये देखिए, अब हमने चारों तरफ को भी सिलाई लगा दी है जैसे नॉर्मली हम सिलते हैं। अब इसमें हम प्लेट लगा लेंगे। इस तरीके से एक एक इंच की प्लेट होगी। प्लेट की लंबाई पाँच इंच होगी और चौड़ाई में भी पाँच इंच की दूरी होगी। अब दोनों प्लेटों को हम इस तरीके से डाल देंगे। ये पीछा, पीछे वाला पार्ट है, ध्यान रखें। पीछे वाले पार्ट में आप अपने हिसाब से कोई भी गला, डीप गला बना सकती हैं। तो पीछे वाला पार्ट मैक्सिमम कंप्लीट हो गया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक जो भी निकल रहा है उसको हम यहाँ से रिमूव कर देंगे। अब इसमें हम प्लेट डालेंगे। तो जो हमने सिंपली अपना कपड़ा लिया है, आप चाहें तो पहले प्लेट डाल लीजिए या फिर डायरेक्ट डाल दीजिए। तो मैं पहले लगभग डेढ़ इंच एक साइड से सिलूँगी, क्योंकि फिटिंग करेंगे तो प्लेटों के ऊपर फिटिंग करेंगे तो काफ़ी दिक्कत आएगी। तो इसीलिए हम जो हमारा कपड़ा है उसको हम डेढ़ इंच छोड़ के ही करेंगे। अब हम प्लेट डालेंगे। प्लेटों की चौड़ाई हम लगभग एक इंच रखेंगे और इस तरीके से प्लेट को डालते हुए चलेंगे।
ये देखिए, यहाँ से मैं इसको पूरे में डालूँगी। तो देखिए मैंने छोटी छोटी प्लेट डाल दी है तो पीछे वाला पार्ट हो गया तैयार और जो नीचे का बॉर्डर था उसको मैंने एक एक इंच मोड़ दिया है। अब आगे वाला कर लेते हैं तैयार। आगे वाला सेम हम अस्तर के साथ इसको ऐसे सिल देंगे जो अंगरखा स्टाइल में हमने कट किया था। अब एक सिलाई हम इसके ऊपर से भी लगा देंगे और फिर बाद में हम चारों तरफ़ से इसको सिल देंगे। अगर आप इसको अंगरखा स्टाइल में नहीं बनाना चाहती हैं तो आपको जो भी इसमें अच्छा लगे डिज़ाइन सिंपली आप हमारे चैनल पे देखेंगे तो बहुत सारे गाउन के वीडियो अपलोड हैं, आप देख सकती हैं। अब ये हो गया हमारा। अभी हम क्या करेंगे कि इसके नीचे भी एक सिलाई लगा देंगे और बाद में एक्स्ट्रा कपड़ा जहाँ से भी होगा उसको भी रिमूव कर देंगे। अब इसमें भी हम लगभग एक इंच की प्लेट डाल देंगे। ये देखिए, इसको भी हमने प्लेट डाल दिया है। एक साइड से हो गया कंप्लीट और यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को रिमूव कर देंगे अब। ठीक है, ये पूरा अच्छे से। अब दूसरे पार्ट को पहले देखेंगे रख के कि उल्टे सीधे का बहुत ध्यान रखना है इसमें। तो हम पहले देख रहे हैं तो नीचे आएगा हमारा मेन फैब्रिक और ऊपर अस्तर आएगा। तो हम सीधा करेंगे तो उसका एकदम अच्छा पार्ट निकल के आएगा। तो बस ऐसे रख के पहले सिंपल ही सिलाई लगा देंगे गले के ऊपर ही। इसमें हमने कोई पट्टी नहीं लगानी है। देख लीजिए अब एकदम अच्छे से आया है तो हमने रख के देख लिया है। तो आपको ऐसे ही ध्यान रखते हुए इसको सिलना होगा। अब यहाँ से हम इसको पूरा ही सिल देंगे। ये देखिए, और फिर चारों तरफ़ को इसके ऊपर भी हम सिलाइयाँ लगा देंगे। तो यहाँ से मैंने इसको चारों तरफ़ से सिलाइयाँ लगा के कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए, ये हो गया हमारा कंप्लीट। अब हम क्या करेंगे कि इसमें भी एक प्लेट डाल देंगे और इसको इसके ऊपर ऐसे ओवरलैप करेंगे। उससे पहले हम इसमें लेस लगा लेंगे। तो मैंने इसमें सिंपली दो लेस लगा ली हैं और गले की लंबाई हमने साढ़े छः इंच रख के और इसको इसके ऊपर रख के ऐसे सिल दिया है। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, इसमें भी प्लेट डाल लेंगे। इसको रखेंगे अपने कपड़े को और यहाँ से प्लेट डालेंगे। और नॉर्मली बाजू वगैरह जो जोड़ते हैं, शोल्डर जोड़ते हैं, फिटिंग करते हैं, बाकी सब कुछ सेम है जैसे हम आपको हर वीडियो में सिखाते हैं। ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ पे डोरी बेल्ट लगा के अच्छे से लटकन लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको सिंपल ही रखूँगी। नॉर्मली बाजू को हमने इसमें अटैच कर लिया है और उसको नीचे से भी बॉटम की साइड से भी मोड़ दिया है। अब बस इसमें फिटिंग करते हुए लाएँगे। जितनी भी आपकी फिटिंग है उस हिसाब से आप दोनों साइड से फिटिंग कर लें।
बॉटम वाली साइड से। अब जो गाउन है वो बन के रेडी है, आप देख सकती हैं। मैंने इसके साथ नीचे लहंगा पहन लिया है। मैंने एक साड़ी में से लहंगा बनाया था ताकि ये अच्छा ये फूला फूला लगे। आप चाहें तो इसको सिंपल भी पहन सकती हैं। मैंने इसमें सिर्फ टॉप पार्ट में अस्तर का यूज़ किया है, नीचे वाले पार्ट में मैंने अस्तर का यूज़ नहीं किया है। आप नीचे पेटीकोट भी पहन सकती हो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको गाउन अच्छा लगेगा। आप भी इसी तरीके से बिना कुछ कटिंग किए ज़्यादा इस गाउन को बना के तैयार कर सकती हैं। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का।